आप लोग देखते होंगे कि जब भी आप लोग मध्य प्रदेश के किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं, खासकर MPPSC हो गया, एमपी दरोगा एसआई हो गया, MPPolice, या आप देखिए कि पटवारी, जेल प्रहरी और शिक्षक भर्ती भी तो होती रहती है वर्ग 1 2 3 की, इनके भी तो आप लोग एग्जाम देते हैं। इस तरह की मध्य प्रदेश में तमाम एग्जाम होते हैं आपके, और जिनकी तैयारी आप लोग करते हैं और जिनके पेपर आप लोग देते रहते हैं। और अगर आप लोगों ने इनके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे, इसका पाठ्यक्रम आप लोगों ने देखा होगा, सिलेबस देखा होगा, उसे पढ़ा होगा, उसका मूल्यांकन किया होगा, तो मुझे लगता है कि आप लोगों की एक बात समझ में आ चुकी होगी कि मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान को पढ़े बिना कोई भी एग्जाम क्लियर नहीं होने वाला है। और अगर आप लोगों ने अपने एग्जाम का पाठ्यक्रम, सिलेबस और पुराने कम से कम 4 से 5 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के नहीं देखे हैं अभी तक, तो उन्हें देख लीजिए और अपनी टेबल पर सबसे पहले उन्हें रख लीजिए, ठीक है। और MPPSC के बारे में मैं बता सकता हूं कि अगर आप लोग एमपी स्पेशल को कवर नहीं करते हैं, अच्छे से नहीं पढ़ते हैं, तो MPPSC में सिलेक्शन नहीं होने वाला है। इसका एक रीजन भी है। इसका रीजन ये है क्योंकि आप देखेंगे कि MPPSC में एमपी स्पेशल यानी कि मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और हर साल पूछे जाते हैं। तो आज की इस क्लास में हम लोग मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान को किस तरह से हम लोग कवर करने वाले हैं आने वाले दिनों में, और कौन-कौन से टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे, किस तरह से पढ़ेंगे, और इतना यकीन के साथ आपको आप लोगों से कह सकता हूं कि बहुत ही साधारण शब्दों में हम लोग एमपी का, एमपी स्पेशल का हर टॉपिक कवर करेंगे। और एक बार आप लोग मध्य प्रदेश का map देख लीजिए, आपके सामने दिखाई भी दे रहा होगा। हम लोग सभी जिलों के बारे में जानेंगे, इसकी भौगोलिक स्थिति के बारे में जानेंगे, मध्य प्रदेश के संवैधानिक जो व्यवस्था है उस पर भी बात करेंगे, मध्य प्रदेश के इतिहास को भी हम लोग देखेंगे। और ये सभी आपकी क्लासें MPPSC को ध्यान में रखते हुए कवर की जाएंगी। यानी कि कहने का मतलब है कि अगर आप लोग इन सभी क्लासों को कवर कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि एमपी का कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम जो आप देने वाले हैं उसके, उसमें आने वाले क्वेश्चंस छूटेंगे। इनसे आपके सभी क्वेश्चंस आने की पूरी संभावना रहेगी और आराम से आप लोग क्लियर कर लेंगे अगर अच्छे से आप लोग कवर करते हैं। इसके लिए एक आपकी प्लेलिस्ट सूची बना दूंगा और एमपी स्पेशल जीके कंप्लीट क्लासेस के नाम से वो प्लेलिस्ट सूची होगी।
और आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो एक बार प्लेलिस्ट सूची में जाकर आप लोग जरूर चेक कर लीजिएगा, आपके लिए काफ़ी मटेरियल वहां मिल जाएगा। ठीक है, और अगर नहीं है, कुछ कमी है तो आप लोग मुझे बताइएगा, उन्हें भी हम लोग कवर कर लेंगे। आप देखिए मध्य प्रदेश से लगा हुआ राज्य उत्तर प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया, गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया। और आप जानते हैं कि सन 2000 के पहले छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का ही हिस्सा हुआ करता था। और आप देखिए जब तक छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा था तब तक मध्य प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य था। और अब आप देखते हैं कि राजस्थान पहले नंबर पर आ गया और मध्य प्रदेश का दूसरा नंबर है क्षेत्रफल के मामले में। ठीक है, यहां भी आप देख लीजिए मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल हो गई और इसे आप लोग हृदय प्रदेश भी कहते हैं, टाइगर प्रदेश भी कहते हैं, नदियों का मायका भी कहते हैं, सोया प्रदेश भी कहते हैं। तो इन सब पर तमाम तरीके से हम लोग बात करेंगे, लेकिन हम लोग पढ़ेंगे कैसे, कौन-कौन से टॉपिक पढ़ेंगे, इन सभी को आप लोग पहले देख लीजिएगा। मध्य प्रदेश सामान्य में हमारा सबसे पहला टॉपिक रहेगा, क्या रहेगा? मध्य प्रदेश का एक सामान्य परिचय रहेगा इसमें। समझ में आया? मध्य प्रदेश का एक सामान्य परिचय रहेगा और इसे भी हम लोग map का सहारा लेकर पढ़ेंगे। तो मुझे लगता है कि आप लोग जब map का सहारा लेते हैं और एक एक पॉइंट देखते हैं तो लंबे समय तक आपके दिमाग में स्टोर रह पाती है वो जानकारी। और जब आप लोग एग्जाम में बैठते हैं, अगर कोई क्वेश्चन आता है और map आपके दिमाग में रहता है तो उसका आंसर आप लोग बहुत बेहतर तरीके से दे पाएंगे। तो मध्य प्रदेश का एक सामान्य परिचय रहेगा पहली क्लास में, और आपकी दूसरी क्लास मध्य प्रदेश के सामान्य परिचय से ही रहेगी। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि उसमें हम लोग क्या कवर करेंगे। तो जो मध्य प्रदेश का सामान्य परिचय आपको पढ़ाया जाएगा, इस पर इस क्लास में विस्तार से बात होगी। दूसरे क्लास में उससे जुड़े हुए क्वेश्चंस किस तरह से पूछे जा सकते हैं, अभी तक किस तरह के क्वेश्चंस बने हैं आपकी परीक्षाओं में, एक आपकी उससे संबंधित क्लास रहेगी। ठीक है, इसी तरह आप देखिए दूसरा टॉपिक आपका रहेगा मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश राज्य का गठन और पुनर्गठन, और इसे हम लोग विस्तार से कवर करेंगे। और इसी से जुड़ी हुई आपकी दूसरी क्लास रहेगी कि मध्य प्रदेश के गठन और पुनर्गठन से आपकी परीक्षाओं में किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, अभी तक कितने तरह के क्वेश्चंस पूछे गए आपकी परीक्षाओं में। ठीक है, इसी तरह आप देखेंगे कि हम लोग मध्य प्रदेश का तीसरा टॉपिक आपका रहेगा, क्या रहेगा इसमें आप लोग पढ़ेंगे मध्य प्रदेश का इतिहास। क्या पढ़ेंगे? इतिहास। और इसमें आप देखिए कि हम लोग आपका प्रागैतिहासिक इतिहास पढ़ेंगे, प्राचीन भारत, प्राचीन मध्य प्रदेश के संदर्भ में, ये सभी आपकी मध्य प्रदेश के संदर्भ में याद रखिएगा।
और मध्य इतिहास को हम देखेंगे, मध्यकालीन इतिहास को मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में, आधुनिक इतिहास को हम लोग देखेंगे मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में। और इसके बाद आपकी जो प्रमुख घटनाएँ होंगी, राजवंश होंगे, उन सबको कवर करने के बाद इस टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, एक तरह से आप कहिए कि मॉक टेस्ट है। आप लोगों से एक टेस्ट लिया जा रहा है कि आखिर आप लोगों ने इन क्लासों को किस तरह से पढ़ा है, क्या आप लोगों ने सही तरीके से कवर कर पाए हैं। और जब मैं क्वेश्चंस कोई पूछूँगा, क्लास में ही पूछूँगा, तो आपके पास पाँच से छः सेकंड का समय रहेगा बताने के लिए। आप बताइएगा, और नहीं बता पाते हैं तो मैं तो बैठा ही हूं बताने के लिए, ठीक है। तीसरी क्लास आपकी कंप्लीट हो जाएगी। और चौथा हमारा टॉपिक रहेगा मध्य प्रदेश की कला, साहित्य, शिल्प और संस्कृति से संबंधित। इसमें हम लोग पढ़ेंगे मध्य प्रदेश की प्रमुख स्थापत्य कलाएं, मध्य प्रदेश की प्रमुख बोलियां, प्रमुख त्योहार, पर्व, सांस्कृतिक समारोह, लोकगीत, लोक नृत्य, लोकनाट्य, साहित्यकार, साहित्य, लोक चित्रकला, रंग, शिल्प, लोक शिल्प, विभिन्न सांस्कृतिक संस्थाएं, संग्रहालय, प्रमुख पुरस्कार देखेंगे हम लोग। और फिर हम लोग क्या करेंगे कि इस टॉपिक से जुड़े हुए आपके कितने तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं और अभी तक कितने तरह के क्वेश्चंस बन चुके हैं, उन सभी हम लोग क्वेश्चंस को देखेंगे, ठीक है। फिर आप देखेंगे मध्य प्रदेश में पर्यटन एवं धार्मिक स्थल देखेंगे हम लोग, और इसमें आपकी पर्यटन नीतियां किस तरह की रही हैं अभी तक, सरकार की तरफ से प्रयास किस तरह के रहे हैं। और आप देखते हैं मध्य प्रदेश में कौन से किले हैं और प्रमुख मेले भी हैं, महल हैं, गुफाएं, शैलाशय, मध्य प्रदेश के प्रमुख धार्मिक स्थल, समाधियां, मकबरे, मध्य प्रदेश के प्रमुख आप देखते हैं मेले, मध्य प्रदेश के जलप्रपात, या फिर आप देखिए मध्य प्रदेश में इको टूरिज्म और जल क्रीड़ा केंद्र, इन सबको हम लोग विस्तार से बात करेंगे, ठीक है। फिर इससे जुड़े हुए जितने क्वेश्चंस रहेंगे, जितने तरह के बन सकते हैं, उन पर हम लोग बात कर लेंगे। एक तरह से आप इस क्लास को, इसके बाद जो दूसरी क्लास आया करेगी उसमें यही सोचिएगा कि आपका टेस्ट लिया जा रहा है, ठीक है। और फिर अगला टॉपिक हमारा रहेगा क्या, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के प्रमुख और चर्चित व्यक्तित्व। जो मध्य प्रदेश के आप देखिए चर्चित व्यक्ति रहे हैं, महत्वपूर्ण व्यक्ति रहे हैं, उन पर बात करेंगे। मध्य प्रदेश का पहला राज्यपाल कौन हुआ, मध्य प्रदेश का पहला मुख्यमंत्री कौन हुआ, मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन हुई, इस तरह के तमाम व्यक्ति रहेंगे, उन पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे। फिर आप देखेंगे इनसे जुड़े हुए किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, उस पर बात कर लेंगे। फिर आप देखेंगे अगले टॉपिक में हम लोग मध्य प्रदेश का भौगोलिक परिदृश्य देखेंगे।
मध्य प्रदेश का भौगोलिक परिदृश्य जानेंगे हम लोग। इसमें आप देखेंगे भौतिक और प्राकृतिक विभाजन, शैल समूह, पर्वत श्रेणियां देखेंगे हम लोग, और इससे आपकी परीक्षाओं में किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, कौन से क्वेश्चंस आए हुए हैं अभी तक, उन्हें हम लोग एक एक करके देखेंगे। फिर मध्य प्रदेश की प्रमुख नदियां देख लेंगे। क्या मध्य प्रदेश की प्रमुख नदियां, और इन इन पर आप देखिए जो जलप्रपात बने होंगे उनके बारे में जान लेंगे। इसके बाद आप देखेंगे इसी से जुड़ी हुई दूसरी आपकी क्लास रहेगी, उसमें हम लोग मध्य प्रदेश के जो मध्य प्रदेश की नदियों से आपके जितने तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं उन पर हम लोग बात कर लेंगे। अगला टॉपिक देखेंगे मध्य प्रदेश की सिंचाई परियोजनाएं, मध्य प्रदेश की सिंचाई एवं परियोजनाएं। और इसमें आप देखेंगे मध्य प्रदेश में सिंचाई के स्रोत क्या हैं, मध्य प्रदेश की प्रमुख सिंचाई परियोजनाएं कौन सी हैं, उन पर बात कर लेंगे। फिर आगे हम लोग बात कर लेंगे कि इनसे किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं इस टॉपिक से, ठीक है। फिर हम लोग मध्य प्रदेश की मिट्टियां देख लेंगे, मध्य प्रदेश की मिट्टियां देख लेंगे। और इसमें आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश की मिट्टियों में कितने तरह की हैं, किस तरह से वितरण है। मध्य प्रदेश में मृदा अपरदन भी एक समस्या है, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है। फिर आप देखेंगे मध्य प्रदेश की वन संपदा और जैव विविधता पर हम लोग बात कर लेंगे। मध्य प्रदेश की जो वन रिपोर्ट आती है उस पर भी बात करेंगे। मध्य प्रदेश में वनों का किस तरह से वर्गीकरण है उन्हें भी देख लेंगे। मध्य प्रदेश में जो राष्ट्रीय उद्यान है, जो अभ्यारण्य है, मध्य प्रदेश में जैव विविधता किस तरह की है उस पर बात कर लेंगे। तो राष्ट्रीय उद्यान से आप देखते हैं कि क्वेश्चंस आते रहते हैं आपकी परीक्षाओं में, हर साल आते हैं। और फिर दूसरी क्लास इसी से जुड़ी रहेगी, उसमें हम लोग मध्य प्रदेश के की वन संपदा और जैव विविधता से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना है, संभावित क्वेश्चंस किस तरह के बन सकते हैं, उन्हें देख लेंगे। फिर हम लोग मध्य प्रदेश में खनिज संपदा देखेंगे और खनिज भंडार कहाँ कहाँ है, ठीक है, उत्पादन में कौन सा स्थान है, उस पर बात करेंगे। और इससे दूसरी जुड़ी हुई क्लास आपकी, आप समझ ही रहे हैं कि मध्य प्रदेश में खनिज संपदा से किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं आपकी परीक्षाओं में, उस पर बात कर लेंगे। फिर आपका रहेगा मध्य प्रदेश में परिवहन, मध्य प्रदेश में परिवहन के बारे में जानेंगे, सड़क, रेल, वायु परिवहन, इन सब के बारे में विस्तार से बात करेंगे। फिर हम लोग इससे दूसरी क्लास इसी से जुड़ी रहेगी आपकी, देख लेंगे उसमें कि इससे आपके क्वेश्चंस किस तरह के बनने की संभावना रहेगी आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। मध्य प्रदेश की जलवायु देख लेंगे हम लोग और उनका वर्गीकरण किस तरह से है, मध्य प्रदेश में मौसम किस तरह का रहता है, इस पर विस्तार से बात करेंगे। और इससे जुड़े हुए क्वेश्चंस किस तरह के आ सकते हैं दूसरी क्लास में, उन्हें हम लोग कवर कर लेंगे, ठीक है। मध्य प्रदेश में ऊर्जा के संसाधन देख लेंगे, ऊर्जा के संसाधन देख लेंगे, जो परंपरागत ऊर्जा है, गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं, उन पर विस्तार से बात कर लेंगे, ठीक है। इनसे किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं दूसरी क्लास में हम लोग ये भी देख लेंगे। मध्य प्रदेश में कृषि और कृषि आधारित उद्योगों पर विस्तार से बात करेंगे, ठीक है।
और इनसे किस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में बन सकते हैं या अभी तक बने हैं, उन पर बात कर लेंगे। फिर हम लोग मध्य प्रदेश की राजनीतिक और प्रशासनिक परिदृश्य देखेंगे और इसमें राज्य की विधायक विधायिका की संरचना, लोकसभा राज्यसभा में मध्य प्रदेश के कितने सदस्य हैं, मंत्रिमंडल, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, प्रशासनिक पुलिस और न्यायिक संरचना, पंचायती राज, नगरीय निकाय, इन पर हम लोग विस्तार से इस क्लास में बात करेंगे। और इसके बाद दूसरी इसी से जुड़ी हुई क्लास होगी, उसमें आपके किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं उन पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे, ठीक है। फिर आप देखेंगे मध्य प्रदेश की जनांकिकीय परिदृश्य, और इसमें याद रखिए कि हम लोग मध्य प्रदेश की जनसंख्या, जो आप देखते हैं कि हर दस साल में आपकी जनगणना होती रहती है, तो उस पर बात कर लेंगे। और इसमें जनसंख्या वृद्धि किस तरह से रही है, जनसंख्या घनत्व, लिंगानुपात, साक्षरता, नगरीय ग्रामीण आबादी के बारे में बात करेंगे, शिशु जनसंख्या, धार्मिक जनसंख्या, इन सबको हम लोग बात करेंगे। और इससे जुड़े हुए जो भी क्वेश्चंस रहेंगे उन पर हम लोग अगली क्लास में बात कर लेंगे। फिर हम लोग मध्य प्रदेश का आर्थिक विकास देखेंगे, मध्य प्रदेश का आर्थिक विकास देखेंगे और इससे आपका जो भी आपके पॉइंट रहेंगे विस्तार से बात करेंगे। और इसी से जुड़ी हुई आपकी दूसरी क्लास रहेगी जिसमें हम लोग इससे किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए अभी तक या पूछे जाने की संभावना है, किस तरह तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, उस पर बात कर लेंगे। मध्य प्रदेश के प्रमुख उद्योग एवं व्यापार देख लेंगे, मध्य प्रदेश के प्रमुख उद्योग और व्यापार देख लेंगे। और मैं आप लोगों से फिर से एक बात बोल रहा हूं कि आप लोग अपनी परीक्षा जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिएगा। जब हम एक पॉइंट के बारे में बात करेंगे और आपके दिमाग में अगर क्वेश्चंस बनाना आ गया, अगर आप लोगों के दिमाग में ये आ गया कि इस तरह का क्वेश्चंस बन सकता है, तो मुझे लगता है कि आप लोग बेहतर स्कोर कर पाएंगे, ठीक है। तो इसमें हम लोग मध्य प्रदेश के प्रमुख उद्योग और व्यापार में देखेंगे अभी तक जो भी नीतियां सरकार की तरफ से बनाई गई हैं, खनिज, कृषि, वन, रासायनिक आधारित उद्योग कौन से हैं, मध्य प्रदेश में निवेश निर्यात पर बात करेंगे, सार्वजनिक उपक्रम, प्रमुख कॉम्प्लेक्स, इन पर बात करेंगे। इससे जुड़े हुए दूसरी क्लास आपकी रहेगी जिसमें इससे जुड़े हुए जितने तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, जो मुझे लगता है कि महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं, उन पर बात कर लेंगे। फिर आपकी अगली क्लास रहेगी मध्य प्रदेश की अनुसूचित जातियों से संबंधित, अनुसूचित जातियों से संबंधित, इस पर बात कर लेंगे कि आखिर अनुसूचित जाति का मतलब क्या होता है, इनकी जनसंख्या, जातियों का विवरण किस तरह से है, ठीक है। अगली क्लास रहेगी मध्य प्रदेश की जनजातियां और इन पर विस्तार से बात करेंगे क्योंकि मध्य प्रदेश में आप देखिए जनजातियों से क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में कुछ ज़्यादा ही पूछता रहता है।
और इसमें विस्तार से पढ़ेंगे हम लोग जनजातियों के बारे में, और इससे जुड़ी हुई अगली क्लास रहेगी आपकी, जिसमें हम लोग किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, कौन क्वेश्चंस महत्वपूर्ण हो सकते हैं आपकी परीक्षाओं के लिए, उस पर बात कर लेंगे। और देखिए, आप सोचिए कि हर टॉपिक से दो जुड़ी हुई दो क्लासें रहेंगी। एक तो आप देखेंगे एक क्लास में हम लोग उस टॉपिक के बारे में विस्तार से बात करेंगे, एक एक पॉइंट के बारे में बात करेंगे, और दूसरा आप देखिए कि उससे जुड़ी दूसरी क्लास होगी जिसमें हम लोग केवल क्वेश्चंस देखेंगे कि आपकी परीक्षाओं के लिए कौन से महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हो सकते हैं, ठीक है। और मध्य प्रदेश की अगली क्लास में मध्य प्रदेश के कल्याणकारी योजनाएँ और कार्यक्रम देख लेंगे हम लोग। और इसमें आप देखेंगे कि हम लोग क्या करेंगे, इससे जुड़ी भी दूसरी क्लास हम लोग लेंगे जिसमें आपके क्वेश्चंस किस तरह के बन सकते हैं। मध्य प्रदेश का खेल परिदृश्य देखेंगे, आप लोग खिलाड़ियों के बारे में सुनते रहते हैं। मध्य प्रदेश की जो संस्थाएँ हैं खेल से संबंधित, जो अभी तक चर्चित व्यक्ति रहे हैं खेल से संबंधित, खेल पुरस्कार, इन सब पर विस्तार से बात करेंगे एक क्लास में। और दूसरी क्लास में देखेंगे कि आखिर इससे किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं आपकी परीक्षाओं में। मध्य प्रदेश में शिक्षा का परिदृश्य किस तरह से है, इस पर बात कर लेंगे हम लोग। मध्य प्रदेश के संचार साधन पर बात करेंगे, विस्तार से बात करेंगे हम लोग। समाचार पत्र पत्रिकाएँ देखेंगे, आकाशवाणी, दूरदर्शन देखेंगे। मध्य प्रदेश के महत्वपूर्ण कानून है कुछ, उन्हें भी हम लोग देख लेंगे। पहले तो आप देखते थे कि तीन एक्ट से आपके क्वेश्चंस काफ़ी अच्छी संख्या में पूछे जाते थे MPPSC में, लेकिन आजकल आप देख रहे हैं कि वो सिलेबस बदल चुका है, तो उतने वो तीन महत्वपूर्ण कानून आपके अब जरूर उतने महत्वपूर्ण नहीं रह गए। अब मध्य प्रदेश से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य देख लेंगे, ठीक है। इसमें आप देखिए मध्य प्रदेश किन क्षेत्रों में पहले नंबर पर रहा है। मध्य प्रदेश में आप देखिए भारत का प्रथम और राज्य का प्रथम देख लेंगे। इस तरह की तमाम जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है, और इन पर विस्तार से हम लोग बात कर लेंगे। तो इतने टॉपिक हम लोग आने वाली क्लासों में कवर करेंगे। और फिर से आपको बता देता हूं कि इनके लिए एक सेपरेट आपकी प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, जिसका क्या नाम है, MP GK, MP special GK complete classes के नाम से। इसमें आपका टॉपिक बाय टॉपिक सभी क्लासें मिल जाएंगी आपको, वहां जाकर आप लोग कवर कर सकते हैं। और फिर से आप लोगों से कह रहा हूं, अगर आप लोग इन क्लासों को कवर कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि इनके बाहर कोई क्वेश्चंस आपका जाएगा। यहीं से आपका क्वेश्चंस जो भी आएगा उसका आंसर देने की स्थिति में आप लोग पहुंच जाएंगे, ठीक है। और करंट अफेयर्स के लिए सीधी सी बात है कि एक न्यूज़पेपर आप लोग फॉलो करते रहिए, वरना आप देखते हैं कि जिस समय आपका पेपर होता है उस समय मैं करंट अफेयर्स वैसे भी कवर करवा देता हूँ, तो वहाँ से कवर कर सकते हैं आप लोग। वरना आप देखिए मार्केट में आती रहती हैं पतली पतली बुक्स, उनसे भी आप लोग कवर कर सकते हैं।
चलिए हम लोग मिलते हैं, और कुछ आपके सुझाव हो तो अभी आप लोग बता सकते हैं, या जब आपकी क्लासें शुरू हो जाएंगी उस समय भी आप लोग बीच-बीच में बता सकते हैं। और बताने के लिए आपका नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, और आप देखिए तमाम तरीके से आप लोग मुझ तक अपना क्वेश्चंस पहुंचा सकते हैं, अपनी सलाह मुझे दे सकते हैं कि किस तरह से इन क्लासों में सुधार किया जा सकता है। लेकिन इतना यकीन करिए कि आपका बहुत ही साधारण शब्दों में हम लोग सभी क्लासों को कवर करेंगे, सब कुछ समझ में आपको आता रहेगा। ठीक है।